हेलो प्यारे बच्चों बच्चों इस वीडियो में हम आपकी class ten English first flight का जो फर्स्ट चैप्टर है ए लेटर टू गॉड, उसमें दो पोइम हैं। उसकी फर्स्ट पोइम है डस्ट ऑफ स्नो, ये पढ़ेंगे। देखो बच्चों, ये लिखी है रॉबर्ट फ्रॉस्ट, है ना, ये अमेरिकन एक बहुत बड़े राइटर हैं। ये जो है ना, जिनका ये चित्र है, ये रॉबर्ट फ्रॉस्ट हैं। इसमें एक बहुत, ये देखो एक स्टांजा ये है, एक स्टांजा ये, दो स्टांजा के अंदर एक बहुत छोटी सी पोएम है, लेकिन इसके अंदर एक बहुत बड़ा संदेश छिपा हुआ है, है ना, वो हम इसमें जानेंगे। मैं पहले पढ़ता हूँ इसे। The way a crow shook down on me the dust of snow from a hemlock tree has given my heart a change of mood and saved some part of a day I had ruined. अब देखो इसमें क्रो तो आपको पता ही है, कौवा होता है, ठीक है ना। शुक डाउन, शुक होता है कि ये बना है शेक से, किससे बना है ये, S H A K E shake, है ना, S H A K E shake, shake यानी हिलाना, है ना। जैसे <laughs> आपको पता है मैंगो शेक होता है ना, तो उसमें एक मशीन होती है ना, वो मिक्सर होता है, उसमें खर्र ऐसे करके वो हिला देता है उसको, तो इसलिए उसको मैंगो शेक बोलते हैं, है ना। बनाना शेक, पपाया शेक, तो शेक फर्स्ट फॉर्म होती है, शुक क्या है उसकी सेकंड फॉर्म है। तो ये शेक यानी हिलाना, है ना, और शुक यानी हिलाया। फिर है डस्ट ऑफ स्नो। अब देखो इसमें डस्ट माने वैसे धूल होती है, स्नो आपको पता है ये बर्फ़ होता है, लेकिन यहाँ पे हम इसको देखेंगे कि बर्फ़ की धूल से क्या तात्पर्य है कि आपने देखा होगा जो बहुत ठंडे प्रदेश होते हैं, जैसे अपने इंडिया के अंदर है हिमाचल प्रदेश है, वहाँ पे कुल्लू मनाली है ना, ऐसे ही कश्मीर है, तो वहाँ बहुत ज़्यादा ठंड पड़ती है। तो ये जो मॉइस्चर होता है, जो नमी होती है एयर के अंदर, वो फ्रीज हो जाती है, जम जाती है, ठीक है ना। तो हवा के रूप में वो ऊपर से जो है ना फुहारें गिरती हैं, है ना, तो वो बर्फ़ की फुहारें जिनको बोलते हैं, तो डस्ट ऑफ स्नो। फिर एक नया शब्द है इसमें हेमलॉक ट्री। हेमलॉक ट्री एक ट्री, ऐसा विशेष पेड़ है ये, जिसको एक ये इसके जो जहरीले जो है ना पौधा है ये, है ना, पेड़ है ये, वाइट कलर के फूल होते हैं इसके ऊपर, ये हेमलॉक ट्री है। हैज़ गिवन माई हार्ट, है ना। अब देखो ये हर्ट नहीं होता, है ना। अब गांव के जो बच्चे होते हैं ना, ज़्यादातर मैं भी पहले इसको हर्ट बोलता था, तो ये हर्ट नहीं होता, ये इसको हार्ट बोलते हैं, है ना। हार्ट की स्पेलिंग तो एच यू आर टी होती है ना, हर्ट यानी नुकसान पहुंचाना किसी को, तो वो अलग होती है, है ना। तो इसको क्या बोलते हैं, हार्ट बोलते हैं। ए चेंज ऑफ मूड, ये तो आपको पता ही है, है ना, मूड बदलना। सेव्ड सम पार्ट, सेव यानी बचाना, कुछ हिस्सा, of day I had ruined. Ruined का मतलब होता है वेस्टेड इन रिग्रेट, है ना। जैसे किसी चीज़ को पछतावा करते हुए व्यर्थ कर देना, है ना, अपने आप को कोसना, तो ये र्यूड हो गया। ठीक है, देखो इसमें आप ये लिखा हुआ भी है, ये हेमलॉक, हेमलॉक क्या है, a poisonous plant with small white flowers, है ना। और र्यूड का मतलब क्या है, हेल्ड इन रिग्रेट। रिग्रेट मतलब रिग्रेट यानी एक तरह से अपने ऊपर क्या करना, दोष देना, है ना, या एक तरह से मन के भावों को अलग तरह से बना के रखना, परेशान स्थिति में रहना, ठीक है, वैसे। तो अब हम इसके भावार्थ भी समझेंगे, वर्ड मीनिंग्स मैंने आपको बता दिए, और फिर इसकी जो Poetic Devices हैं, Rhyming Scheme, Poetic Devices और इसके क्वेश्चन आंसर भी करेंगे, है ना। अच्छा बच्चों, अब देखो कि हर व्यक्ति के जीवन में कठिनाइयाँ आती हैं, परेशानियाँ आती हैं, दुविधाएँ आती हैं, संकट आते हैं, है ना। ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है संसार के अंदर जिसके जीवन में ये चीज़ें ना आएँ, है ना। तो स्वाभाविक है, चूंकि हम मनुष्य हैं तो हमारा परेशान होना भी स्वाभाविक है, हमारा मूड भी कैसा होता है, ग्लूमी हो जाता है, हम बहुत दुखी हो जाते हैं, सैड हो जाते हैं, अनहैप्पी हो जाते हैं, अनप्लेजेंट हो जाते हैं, ठीक है। लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि हम परेशान हैं, उदास हैं, है ना, ईश्वर की कृपा से कुछ ऐसी घटना घटित होती है हमारे जीवन में, है ना, कुछ तो हमारा जो मूड है वो थोड़ा सा अच्छा हो जाता है, हम उस उदासी भरे जो माहौल है उससे क्या आ जाते हैं, बाहर आ जाते हैं। अब ये खुद के दृष्टिकोण पर भी निर्भर करता है, है ना, कि हम उस परेशानी को कितना अपने से लगा के रखें, ठीक है ना। तो अब इसमें देखो ये जो क्रो है, कौवा, आपने देखा होगा कौए को और कोयल को, तो कौए को तो क्या है, एक तरह से दुत्कारा जाता है, कोयल की आवाज़ को क्या किया जाता है, प्यार किया जाता है। अब बेचारे का इसका कोई दोष थोड़ी ना इसमें कौए का, है ना, उसकी आवाज़ थोड़ी सी कर्कश होती है, काव ऐसे थोड़ी खर इसके अंदर खराट पड़ी रहती है उसकी आवाज़ में, क्योंकि कोयल जो होती है उसकी बड़ी आवाज़ बड़ी मधुर होती है, ठीक है ना। तो कौआ जो है इसको अशुभ माना जाता है, हालांकि बेचारा वो भी एक सामान्य पक्षी ही है, ठीक है ना। तो ये क्रो है और ये हेमलॉक ट्री है, तो ये दोनों क्या है, एक बैड ओमन। बैड ओमन का मतलब क्या है, अशुभ माना जाता है ना, ये अशुभ चीज़ के प्रतीक हैं ये। लेकिन देखो बच्चों कि जिस प्रकार से हमारे जीवन में अच्छे लोगों का महत्व होता है, उसी तरह से कई बार जिनको हम बुरे बोलते हैं, हालांकि वो सच में बुरे होते नहीं हैं, हर व्यक्ति किसी न किसी के लिए अच्छा होता है, वो उसके अंदर कोई ना कोई, कितना भी बुरा व्यक्ति हो, उसके अंदर कोई ना कोई अच्छाई छिपी होती है, ठीक है ना। तो ये क्रो और जो हेमलॉक ट्री है, ये भले ही क्या हैं, एक बैड ओमन का प्रतीक हैं, अशुभ का प्रतीक हैं, लेकिन फिर भी इनसे भी हमारे जीवन में कुछ अच्छा प्राप्त हो सकता है, है ना। तो अब देखो इसमें क्या है कि ये जो, अ, लिखा है इसने, कवि ने, रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने, कि, अ, ये जो हैं ये जा रहे थे, बहुत परेशान थे, सैड थे, उदास थे, है ना, और जा रहे थे। और वो इनके ऊपर क्या एक वृक्ष था, वृक्ष के नीचे से जैसे ही ये गुजरे, वृक्ष पर क्या जमी हुई थी, बर्फ़ जमी हुई थी, ओस, है ना, जैसे ओस किसके रूप में जम जाती है, बर्फ़ के, ठीक है ना। तो जैसे ही इस ये उसके नीचे आए, उस पेड़ के नीचे, तो इनके ऊपर वो जो कौवा था उसने वो कौवा हिला, उसने डाली को हिलाया, ब्रांच को हिलाया, पेड़ पेड़ की ब्रांच को, और उस पर से कुछ बर्फ़ इनके ऊपर गिरी, है ना। तो एक तरह से इनका मन क्या हो गया, खुश हो गया, ठीक है ना। तो एक तरह से वो जो सैड थे उससे क्या निकल के आ गए, उस मूड से बाहर निकल के आ गए, है ना। तो the way a crow shook down on me, जिस तरह से उस कौवे ने उस ब्रांच को हिलाकर मेरे ऊपर डाला, है ना, क्या डाला, मेरे ऊपर शॉवर की, बौछार की, किसकी, द डस्ट ऑफ स्नो, है ना, बर्फ की फुहारों की, फ्रॉम ए हेमलॉक ट्री, कहाँ से, एक हेमलॉक के वृक्ष से। अब उससे हुआ क्या, हैज गिवन माई हार्ट, उसने मेरे हृदय को दे दिया, क्या दे दिया, ए चेंज ऑफ मूड, है ना, मेरे मूड में बदलाव दे दिया, जो मन की मनोदशा थी, मन स्थिति जो थी, उसको प्रफुल्लित कर दिया। और and saved some part of a day I had rued, है ना। अब दिन का काफ़ी कुछ हिस्सा तो ये क्या कर सक, क्या रिग्रेट के अंदर बर्बाद कर चुके थे, है ना, अपने आप को कोसने, कोस कोस के उन्होंने अपने आप उसको आधे जो दिन को तो क्या कर दिया, बर्बाद कर दिया। तो ये कह रहे हैं कि इस घटना ने मेरा जो बाकी का दिन था उसे बर्बाद होने से क्या कर लिया, बचा लिया, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे अपन पहले देखेंगे Rhyming Scheme देखेंगे, है ना, और इसमें कौन कौन सी Poetic Devices या फिगर ऑफ स्पीच है, और फिर उसके बाद इसके क्वेश्चन आंसर करेंगे हम, ठीक है। तो देखो बच्चों यहाँ पे क्रो, स्नो, मी और ट्री, है ना। तो देखो इसको मैं अगर ए मान दूं, क्या मान लूं इसको, इसको ए मान लूं और इसको बी मान लूं, है ना। और देखो क्रो और स्नो इनकी एक जैसी आवाज़ है, तो ये ए हो गया और ये क्या हो गया, बी हो गया। तो ए बी ए बी, ये इसकी Rhyming Scheme हो गई, ठीक है ना, ए बी ए बी। फिर यहाँ पे देखो हार्ट, पार्ट, मूड, र्यूड, ठीक है ना। तो इसको मैं अगर सी मान लूँ, इसको डी मान लूँ, इसको सी मान लूँ और इसको डी मान लूँ, तो क्या हो गया, सी डी सी डी। तो ये दूसरी Rhyming Scheme हो गई, ठीक है। अब इसके अंदर कुछ Poetic Devices हैं, इसके अंदर तीन Poetic Devices हैं। पहली है एलिट्रेशन। क्या है alliteration? A double L I T E R A T I O N, alliteration. Alliteration में क्या होता है कि एक ही लाइन के अंदर, है ना, जैसे देखो आप यहाँ पे सेव्ड सम, है ना, तो इसमें भी एस आ रहा है और यहाँ भी क्या आ रहा है, सम में भी एस आ रहा है। से यानी एक ही लाइन के अंदर दो एस एस आ रहे हैं इसके अंदर, है ना। ऐसे ही देखो हैज और हार्ट, है ना, हैज और हार्ट, ये रहा हैज का एच और हार्ट का भी एच, तो ये क्या है, कौन सी Poetic Device है इसमें, एलिट्रेशन है। दूसरा है एंजैबमेंट, क्या बोलते हैं इसको, एंजैबमेंट बोलते हैं, E N J A B M E N T, enjambment. Enjambment में क्या होता है कि देखो इसमें कोई comma, the way a crow shook down on me, ना तो कोई कॉमा है ना कोई फुल स्टॉप है। तो दूसरी कौन सी Poetic Device है इसके अंदर, एंजैबमेंट, यानी कंटिन्यूएशन जहां होता है कोई कॉमा और कोई फुल स्टॉप नहीं होते, ठीक है ना। सेम सेंटेंस क्या होता है, कंटिन्यू होता है, तो वो एंजैबमेंट की Poetic Device होती है, ठीक है। तीसरा है फिर इसमें एजोनेंस। एजोनेंस क्या है, देखो कुछ वॉवल साउंड जो है ना वो आता है, जैसे इसमें शुक डाउन ऑन, तो देखो शुक डाउन, तो शुक में यहाँ पे ओ जो है ना वो प्रोमिनेंट है, शुक डाउन में ओ और ऑन में ओ, है ना, तो ये क्या हो गया, एजोनेंस हो गया, A double S O N A N C, assonance, ठीक है। तो ये क्या हो गई, इसकी तीन Poetic Devices हो गई। अच्छा, अब हम इसके क्वेश्चन आंसर करते हैं। तो मैं आपको ये क्वेश्चन आंसर दिखाता हूँ इसके। देखो फर्स्ट क्वेश्चन है इसका, what is, what is a dust of snow, what is a dust of snow, what does the poet say has changed his mood, how has poet's mood changed, ठीक है ना। तो इसका आंसर है देखो कि ये कहना क्या चाह रहा है कि यहाँ डस्ट ऑफ स्नो क्या है, है ना। The dust of snow means the fine particles और फ्लेक्स ऑफ स्नो, है ना। तो इसको छोटे छोटे जो पार्टिकल्स होते हैं वो बोल दो या फ्लेक्स बोल दो स्नो की। The sudden shower in the, अब दूसरा है what does the poet say has changed his mood, how has the poet's mood change, कैसे, यानी what does the poet से लेखक क्या कहते हैं कि उनका मूड किसने बदला, और how has the poet mood changed, poet का मूड कैसे बदला, ठीक है। तो देखो ये तो हमने डस्ट ऑफ स्नो का देख लिया। फिर इसके बाद क्या है, the sudden shower in the form of dust of snow, जो अचानक से जो शॉवर हुई, बौछार हुई डस्ट ऑफ स्नो की, उसने पोइट के मूड को क्या कर दिया, चेंज कर दिया। The poet's mood changed from sad to happy, क्या हो गया उनका मूड, सैड से हैप्पी हो गया। He felt refreshed, वो रिफ्रेश हो गए, and wanted to enjoy the rest of the day, और जो बच गया उनका दिन उसको वो क्या करना चाहते हैं, एंजॉय करना चाहते हैं। फिर सेकंड क्वेश्चन है, how does Frost, जो रॉबर्ट फ्रॉस्ट हैं वो present nature in the poem, इस पोएम में वो नेचर को किस तरह से प्रेजेंट करते हैं। The following questions may help you to think of an answer, है ना, आपके आंसर के लिए आप इन चीज़ों की हेल्प ले सकते हो। किसी देखो ये तीन चीज़ जो दे रखी है ना, इनसे आप आंसर में हेल्प ले सकते हो। जैसे पहला है what are the words that are usually named in poem, कौन कौन से पक्षी हैं जिनका कि इसमें नाम लिया गया है, है ना। तो कौन सा है, क्रो का नाम लिया गया है, ठीक है। Do you think crow is often mentioned in poem, क्या आपने सोचते हो कि क्रो को ऑफन मेंशन किया गया है? Yes. What images come to your mind when you think of a crow, जब आप क्रो के बारे में सोचते हो तो आपके मन में कैसी इमेज आती है? तो मैंने बताया था ना आपको शुरुआत में कि कौवा जो है किस तरह से इसको अशुभ माना जाता है, इसकी आवाज़ को, और गांव में तो जैसे कौवा बोलता है ना उसको उड़ा देते हैं, ठीक है ना। Again what is a hemlock tree, दूसरा आप क्या ले सकते हो कि हेमलॉक ट्री क्या है। Why does the poet write about more, why does not, लेखक और सुंदर पेड़ों के बारे में जैसे कि मैपल है, ओक है, पाइन है, इनका इनको क्यों नहीं लिया लेखक ने अपनी पोएम में, हेमलॉक को ही क्यों लिया, है ना, इसको यूज ले सकते हो आप। तीसरा है what do crow and hemlock, या जो क्रो और हेमलॉक हैं रिप्रेजेंट, किसको रिप्रेजेंट करते हैं, जॉय को करते हैं और सौरो को करते हैं। तो बताइए अपने को किसको करते हैं, सौरो को रिप्रेजेंट करते हैं दोनों। What does the dust of snow that the crow shake off a hemlock tree stand for, है ना। और ये जो डस्ट ऑफ स्नो है जो कि लेखक के ऊपर उस कौवे ने गिराई है, ये किसको व्यक्त करती है, तो ये किसको व्यक्त करती है, है ना। ये एक तरह से कि हर व्यक्ति के जीवन में कोई ना कोई अचानक से ऐसी घटना घटित हो जाती है, है ना, जिससे कि उसका मन, उसका मूड क्या हो जाता है, प्रफुल्लित हो जाता है, ठीक है। तो इसका ये आंसर है। For Frost represents nature in very different manner in the poem, अलग तरह से वो इस पोएम में प्रकृति को व्यक्त करते हैं। Generally poet takes the birds and trees which known for their beauty and good qualities, है ना। नॉर्मली जो पोइट होते हैं वो अपनी पोएम्स के अंदर सुंदर सुंदर उनको लेते हैं, है ना, बर्ड्स को लेते हैं, जैसे कि पीकॉक हो गया, पैरट हो गया, कुक्कू, कोयल, मैना, है ना। और पेड़ों को कैसे लेते हैं वो, जो ब्यूटीफुल फ्लावर्स होते हैं और फ्रूट्स होते हैं, उन पेड़ों को लेते हैं नॉर्मली, ठीक है ना। बट here, लेकिन यहाँ पर Frost has taken a totally different approach. Frost ने, रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने बिल्कुल भिन्न अप्रोच को काम में लिया है। ही चूज ए क्रो, वो किसको, किसका चयन करते हैं, कौवे का करते हैं, which is not often used in poem, जो कि अक्सर पोएम में काम में नहीं आता है। Crow is black in colour and very harsh voice, काला रंग का होता है ये और इसकी बहुत हार्श वॉइस होती है, मधुर नहीं होती है। And is believe to be a symbol of board bad omen, और इसे अशुभ चीज का प्रतीक माना जाता है। Thinking of a crow brings very depressing and sorrowful picture to our mind. तो कौवे के बारे में सोचना हमारे हमारे मन में कैसी एक डिप्रेसिंग और बड़ी दुख भरी पिक्चर हमारे मन में ये उपस्थित करती है। ठीक है, फिर ये नेक्स्ट पॉइंट ये लिख सकते हैं हम आंसर में कि hemlock tree is a poisonous plant with small white flowers. ठीक है, the poet Robert Frost did not choose to use an oak, maple, इनको यूज नहीं किया उसने, बल्कि किसको यूज किया उसने, हेमलॉक ट्री को किया, है ना। Instead he choose the hemlock tree and left all the beautiful trees present in the world, है ना। तो से संसार के जो शेष सुंदर जो वृक्ष हैं उनको छोड़ दिया और उसने किसका चयन किया, हेमलॉक ट्री का, है ना। एक्चुअली ही did so, उन्होंने वास्तव में इसलिए किया ऐसा, his mood and feelings, जिससे कि वो अपनी मूड्स और फीलिंग्स को रिप्रेजेंट कर सकें, प्रेजेंट कर सकें। फिर है crow and hemlock tree represent sorrow and depression felt by the poet in this materialistic world, है ना। देखो ये मेटरियलिस्टिक वर्ल्ड का मतलब क्या है, ये भौतिकवादी जो संसार है, है ना, जहाँ उपभोक्तावादी बोल दो इसको, लोग चीज़ों के पीछे पड़े हुए हैं संग्रह करने में, मुझे ये चीज़ चाहिए, मुझे सुख सुविधाएं, ये आराम चाहिए, है ना। तो इस भौतिकवादी युग में हर व्यक्ति किस में डूबा हुआ है, सौरों में डूबा हुआ है और डिप्रेशन में डूबा हुआ है, ठीक है ना। और जो डस्ट ऑफ स्नो है ये सिंबल किसका है, नेचुरल जॉय एंड एनर्जी का है, है ना। The dust of snow that the crow shakes off hemlock tree means passing through the sad and depression moments, and the poet is entering into the time full of joy and optimism, ठीक है ना। तो एक तरह से सैडनेस से वो किस में जा रहा है, ऑप्टिमिज्म, सकारात्मकता में प्रवेश कर रहा है, ठीक है। फिर इसका ये लास्ट क्वेश्चन है third, have there been times, क्या कभी ऐसा समय रहा है when you felt depressed and hopeless, जब आपने डिप्रेशन फील किया हो, आप निराश हुए हों। तो ये तो पता ही है अपने को, हर व्यक्ति इस संसार में कोई व्यक्ति ऐसा नहीं जो कभी अपने जीवन में ना तो डिप्रेस हुआ हो ना ही होपलेस हुआ नहीं। हर व्यक्ति कभी ना कभी डिप्रेस भी होता है और होपलेस भी होता है। Have you experienced a similar moment, क्या आपने भी कोई ऐसा मोमेंट महसूस किया है that changed your mood that day, जिसने कि आपके मूड को बदल दिया हो। तो होता है ना जैसे पापा परेशान हैं, ठीक है ना, बच्चा, छोटा बच्चा है कोई घर का, है ना, वो प्यार से बोलता है, पापा को गले लगा लेता है, तो पापा का मूड क्या हो जाता है, अच्छा हो जाता है उनका, चाहे भले ही वो कितनी ही परेशानी में हों, है ना। तो इसका आंसर है there have been innumerable times, बहुत समय ऐसा हुआ है when I too have felt depressed, जब मैं डिप्रेस फील किया मैंने और होपलेस फील किया। समटाइम्स, कभी कभी तो सच मोमेंट्स वर अराउज्ड, इस तरह के क्षण आए बाई अदर पीपल, अन्य लोगों के द्वारा। कई लोग, दूसरे लोगों का व्यवहार हमारे प्रति अच्छा नहीं होता, तब ऐसे व्यवहार आते हैं। एंड एटीट्यूड उनके व्यवहार और उनके एटीट्यूड के वजह से। एंड समटाइम्स, और कभी-कभी तो खुद के कारण भी, जैसे हम कई बार हम खुद गलती कर देते हैं, फिर बाद में पछताते हैं, रिग्रेट करते हैं हम। ऑन वन ओकेजन, अब लेखक एक बात ये जो है ना, ऐसा आप लिख सकते हो, अपना खुद का भी कोई वर्णन कर सकते हो। एक मौके पर when I was very upset, जब मैं बहुत अपसेट था, I went out for a walk, तो मैं कहाँ गया, वॉक पे गया। While walking in the park, जब मैं पार्क में वॉक कर रहा था, I saw a girl playing with a puppy, <laughs> तो मैंने एक लड़की को देखा एक पपी के साथ खेलते हुए। एम्ब्रेसिंग एंड फीडिंग हिम, जो उसे प्यार कर रही थी और उसे खिला रही थी, कुछ ना कुछ खाना खिला रही थी। This little joy that they share changed my mood, है ना, जो वो आनंद एक दूसरे के साथ अनुभव कर रहे थे उसने मेरे मूड को बदल दिया। And I felt very happy for the rest of the day, और बाकी के दिन मैं कैसा रहा उस मोमेंट को याद करके खुश रहा। I also join the two and played with them, और मैं भी, मैंने भी उन दोनों को ज्वाइन कर लिया और मैं उनके साथ खेला। तो इस तरह से आपके ये तीन क्वेश्चन भी पूरे हो गए। ठीक है बच्चों, तो मैं आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, आपको अच्छा लगा तो आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। God bless you all.